राधे राधे, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। तो मैं भी ठीक हूँ। स्वागत है आपका हमारे चैनल Sangeeta tyagi vlogs में। तो आज मैं लेके आ गई हूँ ऐसा DIY जिससे आप हज़ारों रुपये बचा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। आज के DIY के लिए हम यूज़ करने वाले हैं नारियल का छिलका, घास जैसा जो होता है ना उसका यूज़ करेंगे। तो हमें उसको रख लेना है तवे पर और तवे को रख देना है गैस पर, गैस कर देना है ऑन। तो आप चाहे तो गैस का हाई फ्लेम करके और इसको जला लें, उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो आप इस तरीके से कैंडल की हेल्प से भी जला सकते हैं और गैस को ऑन ही रहने दें। तो यहाँ इसको मैं जला लूँगी। जलाने के बाद हमें इसका बिल्कुल पाउडर बना लेना है, एकदम से बारीक पाउडर बनाना है जो कि बहुत ही काम का है। इससे बहुत सारे आप पैसे बचा लेंगे और इससे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा तभी आपको समझ में आएगा। इससे बहुत ही काम की चीज़ बनने वाली है इस DIY से, तो सभी लोग फॉलो कीजिएगा। आजकल के टाइम में ना हम सभी के बाल सफ़ेद होते जा रहे हैं। उन सफ़ेद बालों को छिपाने के लिए हम केमिकल युक्त प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं, जिससे कि हमारे बाल और ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं और ज़्यादा झड़ने लगते हैं और ज़्यादा वाइट हो जाते हैं। तो उससे बचने के लिए आप ये DIY बनाइए। तो इससे क्या होगा ना, जो आपके बाल एकदम से सफ़ेद हो गए हैं वो जड़ से काले हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि आपने एक ही बार अप्लाई किया और आपके बाल काले हो गए। इसको जब भी आप ऑयलिंग करें उसमें एक चम्मच ये पाउडर मिला लें और उसके बाद अपने बालों में मसाज करें। उससे ना आपके बाल ना जड़ से धीरे धीरे काले होने लगेंगे और आपके बाल घने, मजबूत और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे। जो भी ऑयल आप अप्लाई करते हैं उसमें इस पाउडर को ऐड कर लें और अपने बालों में लगा लें, या फिर या इसका डाई भी बना के रख सकते हैं, मतलब डाई की तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ ये देखिए जो नारियल के छिलके थे वो मतलब कोयले जैसे हो गए हैं और यहाँ मैंने गैस को बंद कर दिया है क्योंकि ये आ, अपने आप ही जलते जा रहे हैं। उसके बाद में इसको एकदम पाउडर जैसा बना लेना है धीरे धीरे स्पैचुला की हेल्प से। हमें मिक्सी वगैरह में इसको नहीं पीसना है, ऐसे ही इसका पाउडर बन जाएगा, एकदम बारीक पाउडर बना लेना है। तो यहाँ देखिए स्पैचुला की हेल्प से दबाते हुए बिल्कुल बारीक कर लेना है। बारीक करने के बाद इसको ठंडा कर लेना है। ठंडा करके आप चाहें तो इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, एक बॉटल में, शीशी में इसको स्टोर करके रख लें और जब भी बालों में ऑयलिंग करें तब एक चम्मच उस ऑयल में ऐड करें और बालों में लगा लें। अगर सरसों के तेल अगर आप यूज़ करते हैं तो बेस्ट है, उसमें अप्लाई करेंगे ना तो आपके रिज़ल्ट और अच्छा मिलेगा। या बादाम का तेल यूज़ करें तो वो भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ देखिए ये ठंडा भी होता जा रहा है साथ ही साथ, और जो भी जैसे आपको आग जैसा दिख रहा है ना उसको भी हम स्पैचुला की हेल्प से दबा दबा के उसको मतलब बुझा देना है, बिल्कुल बारीक सा पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ जब ये बिल्कुल बारीक हो जाए, जैसे ही इसमें रेडनेस मतलब कम हो जाए, तो आप देख रहे होंगे कहीं कहीं लाल लाल सी मतलब आग जैसी लग रही है। गैस बंद है बट फिर भी थोड़ा सा हो जाता है ना कोयले की वजह से, कोयला जैसा बन गया है ना। तो ये देखिए एकदम से हमने बारीक पाउडर बना लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, एक छलनी लेनी है, या तो आप कपड़ा भी ले लें और एक बाउल में इसको छान लें। तो यहाँ मैं इसको छान लेनी है, आप चाहें तो कपड़े का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे और बारीक हो जाएगा। बस इस छलनी से भी छान लेंगे तो भी वो अच्छे से छन जाता है। तो यहाँ छान लेना है, छानने के बाद क्या करना है, मैं इसको डाई की फॉर्म में अभी अप्लाई कर रहे हैं तो चम्मच को बिल्कुल भी गीला नहीं करना है, चम्मच को सुखा लेना है। जब आप डाई की तरह अप्लाई करें तो इस तरीके से करना है। तो यहाँ एक चम्मच हम इसमें बादाम रोगन ऑयल ऐड कर देंगे। अगर नहीं है तो इसकी जगह आप एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ इसको थोड़ा थोड़ा डाल के मैं मिक्स करूँगी। उसके बाद जो भी ऑयल आप अपने बालों में लगाते हैं वो इसमें डाल दें। सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी ऑयल आप अप्लाई करते हैं घर में, जो भी यूज़ करते हैं, नारियल का हो गया या जो भी है उसमें ऐड कर दें। उसके बाद अपने बालों में ना डाई की तरह इसको यूज़ कर लेना है। तो यहाँ मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये भी बहुत अच्छा मतलब एक DIY बन के तैयार हो जाता है। जड़ से काले हो जाएंगे बाल, जैसे कि आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं ना, अप्लाई करेंगे ना तो धीरे धीरे वो काले हो जाते हैं। तो ये देखिए ये डाई जैसा बन गया है और इसमें जो तेल मतलब जैसे कियो कार्पिन है या जो भी ऑयल है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी जगह सरसों का तेल भी ले सकते हैं या ये ले सकते हैं। इससे क्या होता है, थोड़ी फ्रेगनेंस आ जाती है। सरसों के तेल की थोड़ी सी खुशबू अच्छी नहीं लगती, तो आप चाहें तो ये थोड़ा सा ऐड कर लें, उसके बाद अप्लाई करें और इसको ना दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। अगर डाई की तरह इसको लगा रहे हैं तो इसको लगाने के बाद ना दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दें, उसके बाद वॉश कर लें तो आपके बाल बहुत ज़्यादा घने, काले और बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे और बहुत अच्छी शाइन आएगी। अगर तो यहाँ देखिए हमारी डाई बनके तैयार हो गई है। तो यहाँ अभी तो हम इसको डाई की तरह यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो इसका पाउडर बना के रख लें, जैसे कि मैंने पाउडर जो छाना था बस उसको स्टोर करके रख लें और जब भी बालों में ऑयलिंग करें एक चम्मच ये पाउडर ऐड कर लें और अपने बालों में अप्लाई कर लें। तो ये तो हम बना रहे हैं डाई, तो इसको डाई की तरह हम यूज़ करेंगे।
तो ये देखिए मेरे बाल यहाँ से वाइट वाइट हो रहे हैं, थोड़े थोड़े हैं तो मैं कलर वगैरह नहीं करती, तो मैंने ये जो DIY करके डाई टाइप से बनाया है उसका यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए तो जहाँ जहाँ पे ग्रे हेयर है वहाँ पर मैं इसको अप्लाई कर लूँगी और इसमें को मैं तरीके से इससे इससे क्या होगा ना, आपके जो बाल है जड़ से काले आने लगेंगे।
तो इसको तीन घंटे तक आपके बालों में रखना है, उसके बाद इसको वॉश कर लेना है, उसके बाद आपके बालों में एक अलग सी शाइन आ जाएगी। ये वीडियो आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इसका रिजल्ट भी मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। चलिए मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care.